Capital smart city executive block sector B में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as a second week of March 2024। इस वीडियो में आपको मैं Sector B की डिटेल से चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल कि Sector B में किन साइज़ के प्लॉट्स हैं और उसके अलावा साइज़ के प्लॉट के साथ साथ यहाँ पे डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है and overall location, sizes, status of development and location sector B की कहाँ पे लोकेट करती है। इस वीडियो में वो चीज़ें मैं डिटेल से एक्सप्लेन करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक को जब सबसे पहले स्मार्ट सिटी के अंदर जो सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट लॉन्च किया गया था उसका नाम था जनरल ब्लॉक, जिसका 2019 में नाम बदल के एग्जीक्यूटिव ब्लॉक रख दिया गया था। और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की अभी भी तकरीबन 30 से 35% लैंड ऐसी है जो प्रोक्योर्ड है और रिमेनिंग लैंड ऐसी है जो लिटिगेशन में है। वो ये सीरीज़ आप पूरी देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। Sector B जैसे है, Sector B में कोई भी लैंड ऐसी नहीं है जो लिटिगेशन में हो, यानी कोई भी लैंड का ऐसा टुकड़ा नहीं है जो सोसाइटी के पास मौजूद ना हो। राइट now जो फुटेज अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये जिन्ना एवेन्यू की फुटेज है जो Sector B और Sector C को आपस में डिवाइड करता है, जिसकी विड्थ है 100 फीट। और राइट now इसके जो जहाँ से रिंग रोड से कंटेक्ट होता है पॉइंट, उस पॉइंट पे ब्लैक टॉप हो गया और उस आगे वाले पॉइंट पे कॉम्पैक्शन हो चुकी है। आने वाले दिनों में वहाँ पे कारपेटिंग भी हो जाएगी, तो यहाँ पे आपको इस रोड की भी मुकम्मल डेवलपमेंट का स्टेटस पता चल जाएगा, मुकम्मल रेडी हो जाएगा। अगर हम बात करें लेफ्ट साइड पे रोड के साथ जो पहली आपको स्ट्रीट नज़र आ रही है, स्ट्रीट नंबर 11 है, जिसका 180 फीट रोड से डायरेक्ट एक्सेस है, यानी कि डायरेक्ट एक्सेस के साथ यहाँ पे इस सेक्टर में आप जा सकते हैं। अब बात करें साइज़ ऑफ प्लॉट की कि यहाँ पे किन साइज़ के प्लॉट्स हैं, तो यहाँ पे तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं वो यहाँ पे 5 मरला के प्लॉट्स हैं। अदर देन 5 मरला यहाँ पे किसी और साइज़ के प्लॉट्स जो हैं मौजूद नहीं हैं। कुछ कॉर्नर प्लॉट्स, यानी कि किसी भी स्ट्रीट में अगर आप देखें तो जो कॉर्नर प्लॉट होता है विद एक्स्ट्रा लैंड, उसकी जो कन्वर्जन है वो 7 मरला में कर दी गई है। आप कोई भी लेन उठा लें, कोई भी स्ट्रीट उठा लें तो आपको एक आधा प्लॉट यहाँ पे मिल जाता है। फॉर इंस्टेंस लेन नंबर 3 पे प्लॉट नंबर 18 देख लें, या किसी भी आप लेन पे देख लें या स्ट्रीट पे देख लें, street 5 plot number 14, street 4 plot number 1, इस तरह हर स्ट्रीट पे हर लेन पे आपको एक्स्ट्रा लैंड वाले 7 मरला के प्लॉट मिल जाते हैं। अब बाकी बात करें यहाँ डेवलपमेंट की, मैंने बात की शुरू में कि मुकम्मल 100% डेवलप है, ना सिर्फ डेवलप्ड है, यहाँ पे आपको street number 6, street number 7, street number 8, street number 9 और स्ट्रीट नंबर 10 पे और लेन नंबर 1 और मेन जो आप कह लें कि ring road facing area, ring road की विड्थ आ रही है, 10 लेन रोड है, ये 10 लेन रोड 180 फीट वाइड है। अब इसके साथ जो एडजस्टेंट एरिया तकरीबन इसमें 4-5 गलियां ऐसी हैं, 6 गलियां ऐसी हैं जहां पे आपको 5-5 मरला के विलास कंस्ट्रक्ट हुए हुए मिलते हैं। इस ब्लॉक के अंदर आपको स्कूल की कंस्ट्रक्शन भी होते हुए नज़र आती है, यहाँ पे आपको मस्जिद भी बनी हुई नज़र आती है जो बिल्कुल ऑपरेशनल है। और इसके साथ साथ यहाँ पे Sector B के अंदर इस वक्त टेनेंट्स भी मूव कर गए हैं, यानी कि जिन भी मेंबर्स के पास यहाँ पे विलास थे एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के 5 मरला के, वो विलास, कुछ विलास ऐसे हैं जो मुकम्मल रेडी हो गए हैं और कुछ विलास ऐसे हैं जो अगले 2 से 3 माह के अंदर रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो विलास हैं और उसके साथ यहाँ प्राइवेट घर भी बन रहे हैं, 4 से 5 घर ऐसे हैं जो प्राइवेट बन रहे हैं, जहाँ राइट साइड आपको 2 नज़र भी आ रहे हैं। अब ये विलास जो हैं स्पेसिफिकली जो स्मार्ट सिटी के अंदर बने हुए हैं, ये जिन मेंबर्स के पास थे वो मेंबर्स कंपनी को 45,000 पर मंथ के हिसाब से रेंट आउट भी कर सकते हैं। तो इस लिहाज से Sector B की लोकेशन अहम है कि जिन मेंबर्स ने यहाँ पे विलास बाय किया था डे वन से अपनी इंस्टॉलमेंट अपडेट रखी, तो they are getting almost 0.5 to 0.6% per annum, 0.6% Per month rent on their principal investment. और उसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन के रेट जो कि ऊपर जा चुके हैं, तो इस दौर में को खुद भी विला कंस्ट्रक्ट करता है तो approximate it cost him around 15 million यानी डेढ़ करोड़ के आसपास उन्हें कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आती है। ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वाहिद मरकज़ है जो capital smart city में अंदर है आज की डेट में जो एग्जिस्ट करता है और सबसे प्राइम लोकेशन का मरकज़ है। क्यों प्राइम लोकेशन है कि इस मरकज़ पे देखें तो इस मरकज़ में जो मेन आपको मेन बुलेवर्ड पर प्लॉट नज़र आते हैं, इन प्लॉट्स की अगर विड्थ देखते हैं तो इस जगह पे 247 फीट वाइड रोड है, 68 फीट की पार्किंग है और उसके बाद फिर आगे गोल्फ कोर्स का रोड आ जाता है। तो तीन रोड मिला के ये तकरीबन 400 प्लस फुट का ये रोड बनता है जो अभी आपको लेक व्यू कमर्शियल में जो फ्रंट वाले प्लॉट्स हैं, plot number 16 to plot number 39, उन प्लॉट्स का हमने रोड बनता है। बैक साइड वाले चार मरला प्लॉट्स हैं, उनकी इंपॉर्टेंस ये है कि बैक साइड पे एक लेक को फेसिंग है, तो जो भी फूड की चेन्स होंगी या फूड के आउटलेट्स होंगे फ्यूचर में आकर जो कैपिटल स्मार्ट ही इस मरकज़ में अपने ब्रांड को इस्टेब्लिश करेंगे, उनके लिए बहुत फिजिबिलिटी है कि फ्रंट ओपन या वाटर बॉडी फेसिंग उन्हें व्यू मिलेगा, तो उस लिहाज से भी वो इंपॉर्टेंट है। अभी आप देख रहे हैं जी लेफ्ट साइड पे आपकी जो Sector B के प्लॉट्स देख सकते हैं, इसमें आपकी lane number one, lane number two, lane number three और इसके साथ यहाँ पे स्ट्रीट नंबर टू और स्ट्रीट नंबर थ्री और स्ट्रीट नंबर वन की फुटेज देख सकते हैं। स्ट्रीट नंबर वन जो है वो मेन रोड से एडजेसेंट है, यानी मेन रोड की बैक पे है। ये जो स्ट्रीट नंबर वन पे प्लॉट्स होंगे वो फेसिंग Sector B होंगे, वो फेसिंग मेन बुलेवर्ड नहीं है। और फेसिंग Sector B जो प्लॉट्स हैं वो मोस्टली प्लॉट्स ऐसे हैं जो ब्लॉक के अंदर आके, यानी कि पूरे ब्लॉक को कॉर्डन ऑफ किया जाएगा, पूरे ब्लॉक की फेंसिंग की जाएगी और फेंसिंग के अंदर ये ब्लॉक होंगे। अगर हम बात करें इसके साथ साथ यहाँ पे जो दो अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, एक तो Sector B के अंदर किसी भी मेंबर को यहाँ पे खुद अपने प्लॉट पे खुद बोरिंग करवाने की ज़रूरत नहीं है। जितने भी यहाँ पे बोरिंग का काम होगा वह सारे का सारा काम कैपिटल स्मार्ट की तरफ से वाटर सप्लाई है जो कंपनी हर घर में प्रोवाइड करेगी वाटर सप्लाई, तो उस लिहाज से आप बिल्कुल बेफिक्र हैं। लेफ्ट साइड पे जो एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट होती नज़र आ रही है स्कूल का प्लॉट है और उसके साथ बिल्कुल ये जामिया ये Sector B की मस्जिद है। Sector B की मस्जिद और स्कूल वाला जो एरिया बनता है ये सारा का सारा एरिया वो है जो ब्लॉक के अंदर ही आपको तमाम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, क्योंकि इसी स्कूल की बैक साइड पे आपको कमर्शियल मिल जाते हैं चार चार मरला के, उसके सामने स्कूल है, लेफ्ट साइड में मस्जिद है, सामने आपके मरकज़ भी है और आपकी 400 फुट रोड से डायरेक्ट एक्सेस भी है। तो इस लिहाज से इस ब्लॉक की लोकेशन कीपिंग इन माइंड कि यहाँ पे आपको ज़्यादा प्रॉफिट पे नहीं करना पड़ता, ना रेजिडेंशियल प्लॉट पे ना कमर्शियल प्लॉट्स पे, क्योंकि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक का जो है मेजोरिटी मैंने बात की 65 टू 70% एरिया कंपनी के पास लिटिगेशन में है और वो डेवलप नहीं है, यानी कि वो एरिया अभी तक सोसाइटी के पास प्रोक्योर्ड भी नहीं हुआ और डेवलप भी नहीं हुआ। तो इसलिए एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की मार्केट में जो रीसेल है वो उस एरिया की वजह से काफ़ी ज़्यादा मुतासर होती है कि रीसेल में लोग एग्जीक्यूटिव ब्लॉक को इतना प्रेफर नहीं करते। ओवरसीज़ में देखें तो यही आपको कुछ आप पाँच मरला प्लॉट देख लें, ओवरसीज़ ब्लॉक में चालीस लाख रुपए का, यहाँ पे पाँच मरला प्लॉट आपको राउंड ऑफ कर लें तो तीस लाख की ब्रैकेट में प्लॉट मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे देखते हैं मस्जिद तो ऑलरेडी कंस्ट्रक्ट है, जैसे Sector B में Overseas East की मस्जिद और Sector C में मस्जिद और Sector B में स्कूल बना हुआ है। जो दो सेक्टर में जो वहाँ बने हुए हैं वो यहाँ पे एक सेक्टर में बन रहा है। ये आपको सामने मस्जिद नज़र आ गई, मस्जिद के बिल्कुल राइट साइड पे स्कूल है, स्कूल के सामने घर भी बने हुए हैं अराउंड को तकरीबन 250 के आसपास यहाँ पे विलाज हैं जो बन चुके हैं। अभी ये विलास का पॉजिटिव इंपैक्ट क्या है कि यहाँ पे डे वन से फुटफॉल आपको मिलने का स्टार्ट हो जाएगा कि जिन मेंबर्स के विलास मुकम्मल हो रहे हैं वो रेंट आउट कर रहे हैं कंपनी को, तो कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं स्पेसिफिकली सिलिकॉन विलेज के एम्प्लॉयज़, वो यहाँ पे आके जब रेजिडेंट टेनेंट बनेंगे तो यहाँ पे फुटफॉल स्टार्ट होगा। तो इस ब्लॉक के आने वाले दिनों में आपको बहुत अच्छे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलने के भी चांसेस हैं। राइट अगर मैं बात करूं लेन्स की, तो ये lane number eight, lane number nine और लेन नंबर सेवन की फुटेज है, जिस पे आप जो भी देख रहे हैं जो मस्जिद के साथ बिल्कुल सीक्वेंस में एरिया बनता है। और इसके साथ राइट साइड में जो स्ट्रीट आपको नज़र आ रही है, जो lane number six lane number seven के साथ जो रोड नज़र आ रहा है मेन, वो आपको स्ट्रीट नंबर सिक्स की एरिया मिलता है देखने को, जहाँ पे अभी सोसाइटी की तरफ से कारपेटिंग तो नहीं की गई स्ट्रीट पर, लेकिन ये कि आपको स्ट्रीट का लेआउट प्लान समझ आ जाता है कि हाँ ये स्ट्रीट इस तरह से बनेगी। और लास्ट पे जो आपको ये मेजर वाइड रोड नज़र आ रहा है, डिवाइड करता हुआ ये Sector B और Sector C को डिवाइड करता रोड है, जिसका नाम है जिना एवेन्यू, और इसकी विड्थ है हंड्रेड फीट और इसके ऊपर चार मरला कमर्शियल भी हैं। जिन मेंबर्स के यहाँ पे प्लॉट हैं, डेफिनेटली बहुत सारे मेंबर्स इनको मैं भी जानता हूँ जिनके यहाँ पे चार चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स अक्सर पूछते रहते हैं कि हमारे प्लॉट पर डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है, तो मैं अक्सर बात करता हूँ कि अभी आने वाले दिनों में यहाँ पे आपको बहुत अच्छी डेवलपमेंट देखने को नजर आएगी। तो ये ओवरऑल Sector B था। अच्छी बात इसकी क्या है, प्रोज क्या आते हैं इसके, बैकग्राउंड में देख लिया आपको सारा जो खैरी मुरत रेंज है उसका व्यू मिलता है। सामने बिल्कुल गोल्फ कोर्स है, गोल्फ कोर्स से आप वॉक करके जा सकते हैं, मरकज़ में वॉक करके जा सकते हैं, और हर तरफ आपकी कम्यूट के लिए जो मेन बुलेवर्ड हैं, जैसे टेन लेन का ये रोड आपको नज़र आ रहा है जो रिंग रोड कहलाता है, इसकी कम्यूट का फ़ायदा क्या होगा कि किसी भी बंदे ने अगर इंटरचेंज से उतरना है तो विद इन टू मिनट्स वो इस ब्लॉक तक, इस सेक्टर तक एक्सेस ले सकते हैं। ये इसकी इंपॉर्टेंस का मुंह बोलता सबूत है। क्या आपको सबसे बड़ी बात कि Overseas East में जाना आज की डेट में टाइम ज़्यादा लगता है, डिस्टेंस ज़्यादा लगता है, और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक Sector B तक आने में आपको टाइम भी कम लगता है, डिस्टेंस भी कम लगता है। रीज़न is कि इंटरचेंज से उतर से आते डॉक्टर एनक्लेव, डॉक्टर एनक्लेव से 400 फीट रोड और वहाँ से directly access road one, access road one आके जिस पॉइंट पे आके मैच करती है that is ring road, और रिंग रोड के साथ साथ एडजस्टेंट ये सारा एक्सेस रोड और रिंग रोड से साथ एडजस्टेंट ये एरिया बनता है जहाँ पे आप ये पाँच मरला का प्लॉट ले सकते हैं। तो अगर आपके पास कम बजट है, कैश में पाँच मरला का प्लॉट आप लेना चाहते हैं, तो ये सेक्टर सबसे ज़्यादा सजेस्टेड है, क्योंकि इस सेक्टर के अंदर आपको आपके सामने घर भी नज़र आ रहे हैं, आबादी भी नज़र आ रही है, मस्जिद भी नज़र आ रही है, स्कूल भी नज़र आ रहा है, और यहाँ पे प्राइवेट घर भी बन रहे हैं। तो फ्यूचर में जाके ये बहुत अच्छा बेनिफिशियल होगा उन मेंबर्स के लिए जो प्योरली इसको इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं। अगर आप कमर्शियल प्लॉट लेना चाहते हैं तो Sector B का कमर्शियल प्लॉट सबसे ज़्यादा सजेस्टेड है, क्योंकि सस्ते हैं, ओन कम है, और ओन कम होने के साथ साथ आपको यहाँ पे फॉरन पोजेशन भी मिल रहा है।
इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान से देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो जिस स्पेसिफिक सेक्टर के हवाले से वो ये सेक्टर बनता है एग्जीक्यूटिव का, executive district one sector B. अब फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसकी चार साइड्स एक्सप्लेन करता हूँ और उसके बाद इंटरचेंज से मैं डिस्टेंस भी एक्सप्लेन कर दूंगा। अब नॉर्थ साइड पर इसके देखें तो इसका PGA standard eighteen hole golf course है, जिसके फिजिकली साइड पे अच्छा खासा डेवलपमेंट पे काम हो रहा है। ईस्ट साइड पे बात करें तो सिल रिवर है, उसके बाद आपके यहाँ पे प्राइम का डिस्ट्रिक्ट वन आता है। अगर हम बात करें वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड के से लेक व्यू कमर्शियल है, यहाँ पे एक मरकज़ है कमर्शियल का और उसके साथ यहाँ पे एक लेक मिलती है आपको। और अगर हम बात करें साउथ साइड पे तो यहाँ पे Sector C है, जो कि इस तरह पाँच मरला का रेजिडेंशियल ब्लॉक है। अब बात करें इन जनरल इसकी इंटरचेंज से डिस्टेंस की, तो इंटरचेंज से अगर डिस्टेंस देखते हैं, एरियल डिस्टेंस अगर देखें तो I think मैक्सिमम डिस्टेंस यहाँ से बनेगा अभी हम देख लेते हैं। अप्रॉक्सीमेट डिस्टेंस 2.83 किलोमीटर का एरियल डिस्टेंस बनता है। लेकिन आज की डेट में अगर आप फिजिकली साइट पे एक्सेस लेते हैं तो सबसे आसान एक्सेस जो है वो ओवरसीज़ एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की है इंस्टेड ऑफ ओवरसीज़ वन। वो इसलिए मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि अगर आप इंटरचेंज से उतरते हैं इस पॉइंट से स्पेसिफिकली, अब इस पॉइंट से इंटरचेंज से उतरने के बाद आपके पास जो करंट अभी रूट अवेलेबल है वो ये रूट से होते हुए आप आप डॉक्टर एनक्लेव में आते हैं, डॉक्टर एनक्लेव से आगे 400 फीट रोड पे आ जाते हैं। जैसे आप 400 फीट रोड से कनेक्ट करते हैं तो ये जो आपको राउंड अबाउट नज़र आ रहा है इसके साथ ही बिल्कुल आगे एक एग्जिट रोड आता है। ये रोड जो है जाके chakri road से कनेक्ट करता है, ये इस पॉइंट से, ये मेन एक्सेस रोड वन है। अगर हम देखें तो इसी रोड्स के साथ आते ही बिल्कुल गोल्फ कोर्स के सामने जो पहले सबसे पहले ब्लॉक आता है या सबसे पहले रिहायशी एरिया आता है, रेजिडेंशियल डिस्ट्रिक्ट आता है, that is executive one sector B. अब Sector B की लोकेशन की खास बात ये भी है कि Sector B जो है इसकी सामने बिल्कुल गोल्फ कोर्स है और गोल्फ कोर्स के नियर बाय कम्युनिटी में आपने कभी भी पाँच मरला का ब्लॉक नहीं देखा होगा। और इस पर ये जो आपको स्ट्रीट नज़र आ रही है, जिसमें मैंने पहले वीडियो मेंशन भी किया है कि स्ट्रीट नंबर सिक्स सेवन एट नाइन टेन और इसके बाद लेन वन और मेन रिंग रोड फेसिंग, ये वाले एरियाज़ पे विलास बन रहे हैं। मैं आपको वो भी क्लोजली दिखाता हूँ। इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे ये एफ वन ई और एफ वन आर का प्लॉट। अब capital smart city में देखें तो Overseas East इतना बड़ा डिस्ट्रिक्ट है और उसमें अभी इस वक्त राइट now एक मस्जिद और एक स्कूल है, that is in sector B. ये आपकी मॉस्क का स्कूल आ जाता है Sector B में इस पॉइंट पे, और आपके Sector C में मस्जिद आ जाती है। और ये इसमें तेरह सेक्टर्स हैं जो डेवलप है। इसके अलावा यहाँ पे स्कूल और मस्जिद दूसरे सेक्टर्स में नहीं है, कॉलेज है बट Overseas Prime वन में है। अब यहाँ पे सिर्फ एक सेक्टर डेवलप हुआ और उसी सेक्टर के अंदर स्कूल भी है, मस्जिद भी है, विलास भी हैं और चार मरला के कमर्शियल प्लॉट्स भी हैं और सामने आठ आठ मरला का मरकज़ भी है। तो दोनों एंगल से देखा जाए तो यहाँ पे आपको अच्छी बात ये मिलती है कि ये मस्जिद का प्लॉट हो गया, सामने यहाँ पे भी इमेजेस गूगल पे अपडेट नहीं है बट आपने वीडियो में लाइव देखा है कि यहाँ पे इसकी जो स्कूल है उसकी बिल्डिंग पे काम हो रहा है और पीछे ही आपको ये जो रोड नज़र आ रहा है ये चार मरला कमर्शियल की रोड है। और अब बात करें रेजिडेंशियल प्लॉट्स की तो एक दो तीन चार और पाँच यूनिट्स ऐसे हैं जहाँ पे मेंबर इंडिपेंडेंट अपनी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, यानी अपने घरों पे खुद घर बना रहे हैं, अपने अपने यूनिट्स पे खुद कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। और जो विलास की बात है तो विलास के हवाले से मैंने यहाँ पे इस वाले विला की एक वीडियो पोस्ट भी की थी पहले, जिसका मैं अभी लिंक लगा दूंगा साथ, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं कि इस विला का जो है अंदर से इंटीरियर कैसा है। यहाँ पे ऑलरेडी लोग मूव कर चुके हैं और इस स्ट्रीट पे बहुत सारे घर ऐसे हैं जो इस वक्त रेजिडेंशियल रिहाइश रखने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो जिन मेंबर्स को यहाँ पे प्लॉट है रीसेल में लेते हैं, यहाँ पे प्लॉट शुरू में जो सस्ते प्लॉट है यहाँ पे तीस लाख के ब्रैकेट में आपको यहाँ पे पाँच मरला रिहायशी प्लॉट मिल जाता है। कुछ उसके चार्जेस पेबल होंगे बाद में किस्तों पे, लेकिन तीस लाख के ब्रैकेट में आपको बहुत अच्छा प्लॉट मिलता है। यहाँ पे मेन रोड का प्लॉट कर लें, अंदर वाली साइड पे आते हैं तो छब्बीस सताईस का भी आता है यहाँ पे। यहाँ पे मेन पे अगर लेट से अट्ठाईस उनतीस तीस और मेन पे चौबीस पच्चीस छब्बीस का भी प्लॉट मिल जाता है, जिस पर आप प्लॉट लेके कंस्ट्रक्शन करके घर बना सकते हैं। और राइट साइड पर आपके टेन लेन की रोड ऑलरेडी बनी हुई है, सामने टेन लेन की रोड ऑलरेडी बनी हुई है और इस तरफ जाकर ट्वेंटी लेन की रोड जो है वो ऑलरेडी बनी हुई है। तो हर एक लिहाज से आपको बड़ा अच्छा एक्सेस मिलता है।
राइट साइड पे सारा गोल्फ कोर्स आ गया, ये प्रीमिसेस सारी गोल्फ कोर्स की हैं। और ये वाला जो प्लॉट है 275 कनाल का, यहाँ पे फाउंटेन लेक बनेगी आने वाले दिनों में जब उस पर कंस्ट्रक्शन होगी तो डेफिनेटली आपको ये डिफरेंस यहाँ पे एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की मार्केट में देखने को मिलेगा।
So this was it from day. अगर आप capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के लिए कुछ मालूमात चाहिए हो तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।